Hello students, welcome to my YouTube channel Learn Maths. Question आपके सामने लिखा हुआ है जो डिस्कस करने जा रहा हूँ अभी। ये लिमिट का क्वेश्चन है, बस इसमें थोड़ा सा मैट्रिक्स भी बहुत माइनर सा कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है, मैट्रिक्स का भी बहुत थोड़ा सा कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है, थोड़ा सा इसमें डिफरेंट का भी कॉन्सेप्ट यूज हो सकता है। अब चेक करते हैं कि आगे क्या करना क्या है फाइनली, ठीक है। अब जैसे मान लो इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है, इसमें जो जिस हमें फंक्शन की लिमिट फाइंड करनी है ना, पहले इस एक्सप्रेशन को आप सिंप्लीफाई तो करो कि फाइनली लिखा क्या हुआ है, ठीक है। अब क्वेश्चन में देखोगे तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है ना, limit n tends to infinity sigma i equal to one to n A I I लिखा हुआ है, ठीक। अब एक इन्फॉर्मेशन गिवन है कि ए आई जे हमारा i to the power hundred plus j to the power hundred लिखा हुआ है, और ए आई जे क्या है, ये सब एक मैट्रिक्स लिखा हुआ है एन बाई एन, इनके एलिमेंट्स हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहा हूँ, उससे पहले अगर आपने अब तक क्वेश्चन को सॉल्व नहीं किया होगा तो सबसे पहले क्वेश्चन खुद से अटेम्प्ट करना, सोल्यूशन बाद में देखना, ठीक। अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और तीसरी बात, अगर ये वीडियो किसी और स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल हो सकता है तो उस स्टूडेंट तक शेयर करना। अब सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। देखो ना, जो मैनिपुलेशन के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, पहले जो इन्फॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन है ना, उन्हीं इन्फॉर्मेशन से आप थोड़ा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करो। अब जैसे यहाँ पर ए आई आई लिखा हुआ है, ठीक है, ए आई आई का मतलब A one one, A one two, A one three, मतलब sorry A one one, A two two, A three three, A four four, यही चल रहा होगा। आई आई का मतलब हो गया कि जो आई होगा वही जे होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो न्यूमरेटर में लिखा होगा ना, A one one plus A two two plus A three three plus A four four plus A five five, ऐसे ही चल रहा होगा। अब एक काम करो, ए आई जे आपका ए लिखा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ से एक बात मुझे बताओ कि अगर मैं आपसे सिंपल पूछूं कि ए आई आई कितना होगा, तो ए आई आई यहाँ से आप क्या लिखोगे, I to the power hundred plus I to the power hundred, means simply आपका ये हो गया two I to the power hundred, I to the power hundred plus I to the power hundred, two into I to the power hundred हो गया। मीन्स ये जो एक्सप्रेशन न्यूमरेटर में लिखा हुआ है ना, ठीक है, अब ये थोड़ा सिंप्लीफाई होता हुआ हमें दिख रहा है, तो एक काम करते हैं, क्वेश्चन को लिखते हैं, limit n tends to infinity sigma, ठीक, ए आई आई, ए आई आई का मतलब कितना हो गया, twice I to the power hundred, clear. यहां से आपने सिंप्लीफाई कर लिया पहले, ये twice I to the power hundred हो गया। अच्छा, आई की लिमिट लिखी हुई है वन से लेकर के एन तक लिखी हुई है, अपॉन में n to the power one zero one लिखा हुआ है, ठीक है। अब मतलब इस एक्सप्रेशन को n to the power one zero one से डिवाइड करना है, एन यहाँ कांस्टेंट है, वेरिएबल यहाँ पर आई चल रहा है, तो मैं एन को ऐसे भी लिख सकता हूँ, n to the power hundred into one by n. Equation balance है, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए किसी को। अच्छा, अब इससे फायदा क्या हुआ, इससे फायदा ये हो गया कि अब आपके किसी जाने पहचाने फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, जहां से आप लिमिट को एक या दो स्टेप में सॉल्व कर सकते हो। कैसे, ध्यान से देखना है, इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी लिख सकते हो, limit n tends to infinity sigma i equal to one to n, two constant elements मतलब सिग्मा से बाहर हो गया, i by n to the power hundred, I by n to the power hundred into one by n. Okay, अब इससे फ़ायदा क्या हुआ? याद करो डेफिनेट के टाइम पर कुछ इस टाइप का आप लोगों ने रिज़ल्ट पढ़ा, पढ़ रखा है कि limit n tends to infinity sigma f of r by n into one by n n equal to one लिखा हो या ज़ीरो लिखा हो अप टू के एन। तो इस टाइप, इस एक्सप्रेशन को आप लिखते हो limit zero to k f of x d x, means r by n की जगह एक्स लिखना होता है, ठीक है, और वन बाई एन की जगह आपको डी एक्स लिखना होता है। आर बाई एन को एक्स लिखना होता है, वन बाई एक्स को डी एक्स लिखना होता है। यहाँ r equal to one to n, sorry r equal to one to k n लिखा हुआ है, ठीक है। तो आर को आर बाई एन को एक्स लिखना होता है और वन बाई एन को डी एक्स लिखना होता है। अब ऐसे समझो कि जहां इसमें आर लिखा हुआ है ना, इस केस में यहाँ पर बस आर की जगह क्या लिखा हुआ है, आई लिखा हुआ है, तो यहाँ पर हमारा आई बाई एन चल रहा है, ठीक है। तो सिंपल टू तो कॉन्स्टेंट है, बाहर ही रहेगा। Lower limit zero, upper limit क्या होता है, एन का कोफिशिएंट होता है। जैसे एन का कोफिशिएंट के लिखा हुआ जनरल केस में, तो एन का कोफिशिएंट वन है, तो एन का कोफिशिएंट आप वन लिख लो। आई बाई एन मतलब यहाँ पर आर बाई एन के इक्विवेलेंट चल रहा है। अब आप यहाँ वेरिएबल आई लिख दो, i equal to one to n, या वेरिएबल आप लिख दो r equal to one to n, बात तो बराबर है, ठीक है। तो i by n r by n के इक्विवेलेंट है, तो इसका मतलब एक्स हो गया टू द पावर हंड्रेड, और वन बाई एन को क्या लिखना होता था, डी एक्स लिखना होता था, ठीक है। तो ट्वाइस, अब एक दो स्टेप का क्वेश्चन रह गया, इसको आप इजीली इंटीग्रेट कर पाओगे। तो x to the power one zero one upon one zero one zero two one, अब two upon one zero one constant है, बाहर हो गया इंटीग्रेशन से, और यहाँ एक्स की वैल्यू वन पुट करोगे, माइनस जीरो पुट करोगे तो वन माइनस जीरो वन, तो finally two upon one zero one आ रहा है। अब इसमें अगर ऑप्शंस की आप बात करोगे तो इसमें आपको जो सी ऑप्शन है ना, eight two upon one zero one लिखा हुआ था, बेस इस केस में हमारा सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। चलो क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया, ठीक है। बट इसमें होता क्या है कि जनरली ट्रेंड में जैसे आप लोग कई बार लिमिट के क्वेश्चंस देखते हो, ठीक है, वो कुछ डायरेक्ट सिंप्लीफाई करना है, कुछ दिखाई दे रहा होता है, अब यहाँ थोड़ा सा अजीब दिख रहा है, ठीक है, इसमें मैट्रिक्स कहाँ से आ गया, तो कुछ नहीं, बस आप डेटा को एक एक स्टेप सिंप्लीफाई करते चलो, कोई ना कोई रास्ता दिख जाएगा। कि जैसे यहाँ पर मैंने पहले ए आई आई लिख लिया, अब A I I I to power hundred, I power hundred हो गया, अब उसके बाद फिर आई की पावर हंड्रेड लिखते ही फिर डिफिनिट वाली बात दिखाई दे दी कि अगर मान लो कहीं इस टाइप में कोई लिमिट लिखा होता, आर इक्वल टू वन लिखा हो या जीरो लिखा हुआ हो अप टू के एन टाइप में, तो उसको आप zero to k f x d x लिखते हो। तो फंडामेंटल जो कॉन्सेप्ट था ना, ये यही चल रहा था। तो क्वेश्चन लिमिट का भी कर सकते हो, डिफिनिट का भी कर सकते हो, ठीक है, बट बिना डिफिनिट के क्वेश्चन सॉल्व नहीं होना है, ठीक है। तो थैंक यू।